Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग अपने staffing चैप्टर की Case Studies को आगे बढ़ाएंगे। इससे पहले की वीडियो में हमने कुछ Case Studies करी थी जिसमें बेसिक कंसेप्ट पर केस स्टडी ज़्यादा थी। आज की इस वीडियो में आगे के कंसेप्ट पर होने वाली है। सो, सबसे पहले तो आप जब भी किसी भी चैप्टर की केस स्टडी करते हो गाइस, उस चैप्टर को एक बार ज़रूर देख लेना चाहिए। देखने का मतलब क्या होता है कि सिर्फ देख के आगे बढ़ना नहीं, उसके पॉइंट्स आपको ज़रूर याद होने चाहिए, तभी आप केस स्टडी को अटेम्प्ट कर सकते हो। सो, business study अंडरस्टैंडिंग के साथ साथ लर्निंग भी है, तो आपको पॉइंट्स ज़रूर याद होने चाहिए ताकि आप केस स्टडी में रिकॉग्नाइज कर सको कि भाई किसके बारे में बात करी जा रही है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी केस स्टडी को। सो गाइस अगर वीडियो पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर करना और अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से करिए। और आप अपने डाउट youtube पर या फिर इंस्टाग्राम पर आईडी है tabita massey, वहाँ पूछ सकते हैं। अब हम अपनी केस स्टडी करते हैं। सबसे पहली केस स्टडी है गाइस जिसमें आपको पता है कि हमें क्वेश्चन पहले पढ़ना होता है केस स्टडी में। यहाँ पर वो पूछ रहे हैं हमसे identify the function of management being perform by the firm in above situation, यानी कि मैनेजमेंट का कौन सा फंक्शन है जो फर्म परफॉर्म कर रही है। तो पहले पढ़ते हैं कौन सा काम कर रही है firm. Joseph Brother was a firm manufacturing jute lamp shade was a firm. Joseph Brother guys एक फर्म है जो मैन्युफैक्चर करती है जूट लैम्प शेड। जूट आपको पता ही है जो आता है कपड़ा, ठीक है, जूट का। It uses a leftover jute pieces from a various jute factories to manufacture economical lampshade which are supplied to various hotel in nearby towns. यानी कि ये क्या करते थे, लेफ्ट ओवर जूट पीसेस को उठा लिया करते थे फैक्ट्री से, जो जूट की फैक्ट्रीज है वहां से बचे हुए पीसेस को उठाकर ये अपना लैम्प बनाते थे और आसपास के होटल्स में बेचते थे। It employed men and women from nearby villages as a worker for creating good lamp shade designs. ठीक है, उन्होंने आदमी औरतों को, जो आसपास के गांव के थे उनको रखा हुआ था ताकि अच्छे डिज़ाइन के लैम्प बनाया जा सके। आगे वो कहते हैं guys, Joseph Brothers is not able to meet its target. जो फर्म थी वो अपने टारगेट को पूरा नहीं कर पाई। काहे नहीं कर पाई? So Namish the supervisor of the company was told to analyse this reason for the poor performance. भाई नमिश को बोला गया कि भाई ढूंढो क्यों कंप्लीट नहीं हुआ हमारा टारगेट, ठीक है, और इतनी परफॉर्मेंस खराब होने के पीछे रीजन क्या है। तो Namish found following problem and suggested certain solutions in the working of the business. वो कहता है कि मुझे प्रॉब्लम्स पता चली और मैं इसका सॉल्यूशन भी आपको बता रहा हूँ। क्या था? The number of workers employed was less than the what was required for the work. भाई जितने बंदों की हमें आवश्यकता है अभी उससे कम काम कर रहे हैं, यानी कि 10 बंदों की आवश्यकता है, 6 लगे पड़े हैं। As a result the existing worker were overburden. अब भाई जो 6 बंदे लगे हुए हैं उनको वो ओवरबर्डन हो रखे हैं, उनके ऊपर ज्यादा काम आ रखा है। The firm decided to search for new worker and is asked the present employee To introduce candidate और recommend their friends relative to the firm. वो अपने एम्प्लॉयज़ को बोलते हैं कि अपने दोस्त, अपने रिश्तेदारों में अगर किसी को काम की ज़रूरत है तुम हमारी फैक्ट्री में ला सकते हो। This enable the firm in a putting a people to job, और इससे वो पर्सन को काम कौन सा कर पा रहे हैं, पुटिंग पीपल टू जॉब, यानी कि लोगों को रख पा रहे हैं। And assured attainment of objective according to plan, और इस तरीके से वो एश्योरेंस लेते हैं कि भाई हम अपने ऑब्जेक्टिव को पूरा कर पाएंगे। अब देखो यहाँ पे अगर फंक्शन की बात करी जाए मैनेजमेंट की, तो मैनेजमेंट के पांच फंक्शन होते हैं, POS, DC, planning, organising, staffing, directing, controlling. यहाँ पर क्लियरली हर एक लाइन में बात हो रही है कि ये लोग staffing की बात कर रहे हैं, ठीक है, रिक्रूटमेंट की बात ये कर रहे हैं, putting people to right job ये कर रहे हैं, तो यहाँ पे staffing के प्रोसेस की बात हो रही है। अब यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट बी पार्ट की, name the concept and its source used by the firm to attract more worker for the firm. तो कौन से कंसेप्ट की बात हो रही है गाइस, यहाँ पर बात हो रही है रिक्रूटमेंट में एक्सटर्नल रिक्रूटमेंट की, क्योंकि एक्सटर्नल में ही हम लोग रिकमेंडेशन ऑफ एम्प्लॉय, यानी कि एम्प्लॉयज़ को बोलते हैं कि आप रिकमेंड करो अपने रिश्तेदारों को या फिर अपने दोस्तों को कि भाई हमारी कंपनी में ज्वाइन करें, ठीक है, या उनके रिकमेंडेशन से ही हम रखते हैं। सो यहाँ पर एक्सटर्नल रिक्रूटमेंट की बात हो रही है और उसमें बात हो रही है रिकमेंडेशन ऑफ एम्प्लॉयज़ की, क्योंकि इंटरनल में तो सिर्फ प्रमोशन और ट्रांसफ़र है, वो इनकी बात ही नहीं कर रहे हैं प्रमोशन एंड ट्रांसफ़र की, वो तो अपने एम्प्लॉयज़ को कह रहे हैं कि बाहर से ढूंढो। तो आसान थी केस स्टडी, कोई मुश्किल नहीं थी। इसके बाद बात करते हैं गाइज नेक्स्ट केस स्टडी की, जिसमें हमें quoting the lines identify the first two step of staffing. Lines को कोट करके ऐसे ऐसे करके बता, पता लगाना है कि भाई कौन से staffing के पहले दो कदम उठाए गए हैं। तो पढ़ते हैं जरा। Mister Vikas Goyal is an HR manager. Mister Vikas Goyal कौन है गाइस? एचआर मैनेजर है। किस चीज का? संदूजा फर्नीचर प्राइवेट लिमिटेड का। Okay, at the beginning of the new year he anticipated that the company will need new 30 additional person to fulfil up different vacancies. यानी कि उसने स्टार्टिंग जब न्यू ईयर स्टार्ट हुआ था ना तभी बोल दिया था कि भैया 30 लोगों की आवश्यकता है, किस लिए? डिफरेंट वैकेंसीज को फिलअप करने के लिए। He gave an advertisement in the newspaper inviting applications for filling up different post. उसने न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट दी और डिफरेंट पोजीशन फिल करने लग गया। As many as 120 applications were received. कितनी एप्लीकेशंस आई guys? 120। Okay, The same were scrutinized. Out of these condition of 15 applications, applicants were not acceptable to the company. 15 को तो इन्होंने रिजेक्ट कर दिया कि नहीं चाहिए। लेटर ऑफ रिग्रेट भेजा, giving reason were sent to them कि भैया हम आपको क्यों नहीं रख रहे। Remaining candidate were called for preliminary interview. बाकी के कैंडिडेट्स को, बचे हुए कैंडिडेट्स को इन्होंने इंटरव्यू के लिए बुलाया, ठीक है। कौन सा इंटरव्यू? प्रिलिमिनरी इंटरव्यू। इसमें the candidate called For were asked to fill up the blank application, उनसे एक ब्लैंक एप्लीकेशन फॉर्म भरवाया। Thereafter they were given a four test और उनको चार टेस्ट दिए गए। फिर उसके पर्पज़ है, ठीक है, अभी टेस्ट के बारे में हम बाद में बात करते हैं। पहले मैं ये आ, बता दूं कि यहाँ पर जो ए पार्ट में क्वेश्चन है, quoting the lines, identify the first two step of staffing. तो कौन से दो स्टेप है गाइस स्टेप ऑफ staffing के? पहले दो स्टेप कौन से होते हैं? Estimation of man power requirement and the second is recruitment. तो एस्टिमेशन कहाँ से पता चल रहा है? At the beginning of the new year, first line में ही he anticipated that the company will need a thirty. यहाँ पे वो एस्टिमेशन ही तो लगा रहा है कि हमें तीस लोगों की आवश्यकता है डिफरेंट वैकेंसीज की। तो ये estimation of man power requirement कहलाया जाएगा, ये लाइन हमें लिखनी होगी। सेकेंड है रिक्रूटमेंट। रिक्रूटमेंट होता है गाइस जब हम एडवर्टाइजमेंट देते हैं और हमारे पास उसके रिस्पॉन्स में सीवीज आते हैं, तो वो होगी line he gave an advertisement से लेकर in the newspaper inviting application as many as 120 application were received. तो यहाँ तक हमारा सेकेंड स्टेप होगा किसका? Staffing का। इसके बाद इन्होंने जो बी क्वेश्चन पूछा है गाइस, वो क्या पूछा है? Identify different test given to applicant by mister Goyal. अब इसने जो डिफरेंट डिफरेंट टेस्ट लिए ना, वो हमें उसके नाम बताने। तो आप लोगों को सबसे पहले टेस्ट पता होने चाहिए जो सिलेक्शन में हम लोग करते हैं। There are five types of test जो होते हैं हमारे। फर्स्ट होता है हमारा ट्रेड टेस्ट। ट्रेड टेस्ट जो होता है वो पर्सन की एग्जिस्टिंग स्किल और नॉलेज का पता लगाने के लिए किया जाता है। एप्टीट्यूड टेस्ट, एप्टीट्यूड टेस्ट जो होता है गाइस वो उसके लर्निंग न्यू स्किल्स को पता लगाने के लिए किया जाता है। थर्ड पर्सनालिटी टेस्ट जो उसके इमोशंस को, उसके रिएक्शन को चेक करने के लिए किया जाता है। इंटेलिजेंट टेस्ट उसके आईक्यू को चेक करने के लिए किया जाता है। इंटरेस्ट टेस्ट उसके इंटरेस्ट को आइडेंटिफाई करने के लिए किया जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर जो टेस्ट लिए जा रहे हैं वो क्या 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 लिखे हैं एक बार केस स्टडी में देखते हैं। The objective of the first test was to find out how much interest the applicant does take in his work. तो that is the interest test. वो कितना अपने काम में इंटरेस्ट ले रहा है, तो वो इंटरेस्ट टेस्ट से पता चल जाता है कि उसका कितना इंटरेस्ट है किस काम में, अपनी जॉब में कितना इंटरेस्ट है, जो काम वो कर रहा है उसमें कितना इंटरेस्ट है। सेकेंड है the objective of the second test was to find out specialization of the applicant in a particular area. Particular area मतलब वो जिस कार्य में इन्वॉल्व है, जो उसका प्रोफेशन है उसमें उसका कितना इंटरेस्ट है। तो जब प्रोफेशन की बात आ जाए तो यहाँ पर वो ट्रेड टेस्ट की बात कर रहे हैं। थर्ड टेस्ट जो है aimed at making sure whether the applicant was capable of learning through training और नॉट. तो यानी कि वो नए स्किल सीख सकता है या नहीं सीख सकता है, तो ये हमें एप्टीट्यूड टेस्ट से पता चलता है।
उसके बाद फोर्थ टेस्ट जो है हमारा was to find out how much capable of a person has to mix up with the other person and whether he can influence other person and get influence. तो क्या वो भाई दूसरे लोगों से मिलेगा, क्या उसकी, उसके ऊपर दूसरे लोगों का प्रभाव पड़ेगा। तो यहाँ पर हम उसकी पर्सनालिटी को देख रहे हैं, तो पर्सनालिटी टेस्ट। तो हमें यहाँ पर टेस्ट के नाम बताने थे तो वो हमने बता दिए हैं कि कौन कौन से टेस्ट है। तो फाइव टाइप के टेस्ट है guys, trait test, aptitude, personality, intelligence and interest, तो वो आपको पता होने चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट केस स्टडी में पढ़ते हैं, पढ़ते हैं मतलब पहुंचते हैं। इसमें हमसे पूछा गया है name the internal and external source of recruitment used by Sener Enterprise Limited to fill up the above stated vacancies. ठीक है, इसमें अब बात करी जा रही है guys internal and external source of recruitment की। आशीष जो है द मार्केटिंग हेड है, रमन द असिस्टेंट मैनेजर है and the Jyoti the HR manager of a Sener Enterprise Limited decided to leave the company. तीनों बंदे छोड़ के जा रहे हैं। आशीष मार्केटिंग हेड भी छोड़ के जा रहा है, असिस्टेंट मैनेजर रमन वो भी छोड़ के जा रहा है, ज्योति जो है वो भी छोड़ के जा रही है एचआर मैनेजर। अब CEO the chief executive officer of the company called Jyoti, वो ज्योति को बुलाता है, भाई एचआर मैनेजर तो वही है ना, उसको बुलाता है। The HR manager and the requested her to fill up the vacancy before leaving the, वो बोलता है भैया छोड़ के तो तू जा ही रही है जॉब, उससे पहले ये जॉब वैकेंसीज को भर दे, यानी कि आशीष की मार्केटिंग हेड की भी अपनी भी भर दे और रमन की असिस्टेंट मैनेजर की भी। ठीक है। Informing that her subordinate Miss Alka Pandit were very competent and trustworthy. Jyoti suggested that if she could be moved up in hierarchy, she would do the needful. Jyoti suggest करती है कि मेरे जो अंडर लड़की काम कर रही है मिस अलका पंडित, वो बहुत अच्छी है काम करने में, अगर आप उसको प्रमोशन दे दो तो बढ़िया बात हो जाएगी। तो वो कहती है अगर उसको she could be moved up in the hierarchy, तो प्रमोशन की बात कर रहे हैं कि भैया उसको प्रमोशन दे के मेरी सीट पर बैठा दो। CEO agreed for the same, भाई वो कहता है चलो ठीक है उसे बैठा दो, अच्छी बात है, हमें बाहर से कोई चुनने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Miss Alka Pandit contacted Keith recruiter, यहाँ पे वो रिक्रूटर से कॉन्टेक्ट करती है, who advertise for the post of marketing head for Sener Enterprise Limited. जहाँ पे हम मार्केटिंग का जो हेड था हमारा आशीष छोड़ के जा रहा था, उसकी जॉब पोजीशन लगाते हैं कि भाई हमें इस पर्सन, हमें इस जॉब पोजीशन की पर्सन की नीड है। They were able to recruit a suitable candidate for the company, और वो उन्हें ढूंढ के दे देती है एजेंसी जो है ये प्लेसमेंट एजेंसी। ठीक है, रमन की जो वैकेंसी है जो कि हमारा असिस्टेंट मैनेजर है, filled up by screening the database of unsolicited applicants lying in the office. अब हमारे पास बहुत सारा डेटाबेस पड़ा था, बहुत सारे सीवीज पड़े थे, उसमें से हमने रमन के बंदे असिस्टेंट मैनेजर कोई ढूंढ लिया रमन की जगह पर। ठीक है, तो यहाँ पर internal and external source of recruitment हमें पता लगानी है। अब देखो सबसे पहले तो गाइस जो वो उसने अपनी पोजीशन बताई, अपनी जॉब के लिए मिस अलका को रिकमेंड कर दिया था, तो ये तो इंटरनल है और इंटरनल में आपका कौन सा है, प्रमोशन है। इसके बाद जो उसने, अ, मार्केटिंग के लिए बोला कि मार्केटिंग वाले पर्सन के लिए जिसके उसने एजेंसी को हायर किया था तो वो placement agency and management consultant है। ठीक है, थर्ड जो है उन्होंने अपने डेटाबेस से ही सिलेक्ट कर लिया, तो उसे हम कैजुअल कॉलर कहते हैं, जो कि एक्सटर्नल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट आता है। सेम वे में रिक्रूटमेंट जो हमने एजेंसी को हायर किया वो भी एक्सटर्नल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट है। तो ये हमारी एक केस स्टडी हो गई। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं गाइस। इसमें हमें first six steps involve in the process बताने हैं। एक public transport corporation has hired 2000 buses for the different route for the passenger of metropolitan city. In order to fill vacancy, it advertised in the newspaper and the number of applicant applied for the same. वो अपनी vacancies छपवा देते हैं। The company has to now undertake the process of selection, identify and select the best. तो आपको सिलेक्शन के छः स्टेप बताने हैं, बता सकते हो सिलेक्शन के छः स्टेप याद करे होंगे, वही बताने हैं। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट केस स्टडी पढ़ते हैं गाइस, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा केस स्टडी को कवर अप करने की कोशिश करेंगे। इसमें हमें name the function of management perform by the Zipra to maintain a satisfactory work force. The IT manager Zipra is terminating the employment of its senior managers. भैया अपने सीनियर मैनेजर को वो निकाल रहे हैं। क्यों निकाल रहे हैं? If after evaluating their performing against predetermined standard if it is found lacking. भैया वो कह रहे हैं कि हम जो हमने इनके लिए स्टैंडर्ड तय किए थे उससे कंपेयर करेंगे इनकी परफॉर्मेंस को, अगर कहीं पर लैक होता है हम इन्हें निकाल देंगे। अच्छा जी, With this disruption, analysts say a large portion of the employees may become irrelevant. और इसकी वजह से हो सकता है कि हमारे लार्ज पोर्शन जो है एम्प्लॉयज़ वो इररेलेवेंट हो जाए unless they learn a new skill and apply the knowledge to work on emerging technology. तब बेकार हो जाएँगे अगर हम उनको आ, क्या कहते हैं नया स्किल सिखा दें तो हम उन्हें रख सकते हैं। नया स्किल का मतलब क्या होता है? ट्रेनिंग अगर हम उन्हें दे दें। So Zipra is ready to facilitate employees learning through it in house centre. वो कहती है हम अंदर ही अपने एम्प्लॉयज़ को काम सिखा देते हैं तो हमें इन्हें निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे name the function of management perform by Zipra. तो फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट में staffing का फंक्शन है जहाँ पे ये कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है। और हल्का सा ये ऐसा लगता भी है जैसे कि कंट्रोलिंग हो, कंट्रोलिंग में भी हम परफॉर्मेंस और स्टैंडर्ड को कंपेयर करते हैं ना, बट वहाँ पे जनरली हम लोग स्टैंडर्ड्स अपने काम को देख के करते हैं, यहाँ पे हम एम्प्लॉयज़ को देख के कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि ये staffing की बात कर रहे हैं। Identify and explain the two step in the process of the function of management discussed above. तो मैनेजमेंट के जो भी हमने अभी फंक्शन प्रोसेस आइडेंटिफाई किया है staffing का, ठीक है, हमें उसके दो स्टेप बताने हैं जो वो यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो गाइस देखो staffing के टोटल एट स्टेप्स हैं, तो यहाँ पर वो किसकी बात कर रहे हैं? फर्स्ट बात कर रहे हैं गाइस ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट की, जिसमें वो ट्रेन करने की बात कर रहे हैं। दूसरा परफॉर्मेंस अप्रेजल, क्योंकि परफॉर्मेंस अप्रेजल में ही हम स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस को कंपेयर करते हैं एक्चुअल परफॉर्मेंस के साथ।
सो यहाँ पे दो वो आएंगे, ये नहीं कि आपको स्टार्टिंग के staffing के लिख दे, नहीं, जो यहाँ पे बात करी जा रही है उसी के बारे में बात करनी है। उसके बाद also state any two step of the function of management discussed that the firm had to perform before the above step. अब ट्रेनिंग से पहले हम कौन से दो स्टेप करते हैं, तो selection and placement and orientation होता है, तो वो हमें मेंशन करने होंगे, ठीक है। इसके बाद गाइस नेक्स्ट Case Study करते हैं मोगा की। अब यहाँ पे हमें name the step of the staffing process regarding which the company decided to take action. अब Moga industry limited approached a well established university in the city of Mumbai, नहीं मुंबई नहीं है, Madurai, to recruit qualified personnel for various technical and professional job. अब क्या पढ़ा मैंने, मोगा इंडस्ट्रियल लिमिटेड ने एक well, uh, approached a well established university in the city of Madurai to recruit qualified personnel for various technical. अब वो भाई यूनिवर्सिटी में गए एम्प्लॉयज़ को हायर करने के लिए, सिंपल भाषा में। They selected Tanya, Ritu, Garima and Chetan for various vacancy in the organisation. वो चार बंदों को चुन लेते हैं, तान्या है, रितु है, गरिमा है और चेतन है। आगे बढ़ते हैं। After the selection and placement Moga industry limited felt that the need to increase the skill and ability. Select तो कर लिया, अब वो कहते हैं कि इनके स्किल को और थोड़ा इंप्रूव करने की ज़रूरत है। And the development of the positive attitude of the employees to perform their specific job better, कि उनके अंदर डेवलपमेंट भी लेके आनी है किस चीज़ की, पॉजिटिव एटीट्यूड की, ताकि वो अपने काम को और अच्छे बेहतर तरीके से कर सके। The company also realise the learning new skill would improve the job performance of the employees, की नए स्किल से वो अपने काम को बहुत अच्छी तरीके से कर पाएंगे। Hence the company decided to take the action for the same, और इसके लिए कंपनी एक्शन लेती है। अब एक्शन में क्या लेगी वो यही बात कर रहे हैं, name the step of the staffing process regarding which the company decided to training and development है भाई। यहाँ पर अगर staffing के प्रोसेस में से बात करी जाए तो वो यहाँ पर ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं। इसके बाद वो गाइस पूछते हैं स्टेट द बेनिफिट। अब जब भी आप ट्रेनिंग एंड, uh, एंड डेवलपमेंट अपने एम्प्लॉयज़ को प्रोवाइड कराते हो, यानी कि ट्रेनिंग देते हो, उनमें मोटिवेशन लेके आते हो, तो ऑर्गेनाइजेशन को क्या बेनिफिट होता है भाई? एक तो आपका सिस्टमेटिक, uh, लर्निंग हो जाती है, उसके बाद आपका कंपनी बहुत अच्छी पोजीशन मतलब, uh, ग्रोथ अचीव कर पाता है, हायर प्रॉफिट हो जाता है, और रिड्यूस एब्सेंटिज्म यानी कि कम छोड़ के जाते हैं ऐसे एम्प्लॉयज़ क्योंकि उनको पता है कि हम काम सीखते हैं और सीख रहे हैं और हमें आता है काम, तो वो कम, काम को करने में इंटरेस्ट लेते हैं। इक्विप फ्यूचर मैनेजर, यानी कि ऐसा करने से हमारे पास, अ, मैनेजर की पोजीशन के लिए पर्सन हम रेडी कर पाते हैं। सो ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट की यहाँ पे वो बात कर रहे हैं। उसके बाद लास्ट Case Study है गाइज इस आज की क्लास की। Explain the other step which, uh, Nisha has to perform to complete the process being discussed above. So Entertainment India Limited has been incorporated with the objective of entertaining people by organizing festival, program and other similar event depicting the rich culture heritage of the country. भैया कौन है ये? एंटरटेनमेंट इंडिया लिमिटेड है जो एंटरटेनमेंट के लिए बनी है, ठीक है। The company management has renowned personality from the field of art, literature and culture.
बहुत सारे लोग काम करते हैं जो आर्ट से, लिटरेचर से, कल्चर से जुड़े हुए लोग उसमें हैं। They decided to give a platform to a young budding musicians, poets and artist. वो कहते हैं यंग लो-, लोगों को रखो ताकि हमारी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री चल सके। The company decided its organisation structure by grouping similar job together. तो फंक्शनल स्ट्रक्चर इन लोगों ने बता, बना दिया एक जैसे नेचर के काम को एक डिपार्टमेंट में करके। Thereafter the head of a different department were also appointed. Nisha जो है one of the head did an analysis of the number, type and qualification necessary for the people to be appointed. वो डिसाइड करते हैं कि भैया कितने लोग हमें चाहिए और किस क्वालिफिकेशन के हमें चाहिए होंगे, ठीक है। उसके बाद बात करी जाती है the information generated in the process of writing the job description and the candidate profile was use to develop situation vacant advertisement. Advertisement भी वो दे देते हैं। This was published in the print media and flashed in electronic media. This brought a flood of response. यानी कि वो staffing का फर्स्ट एंड सेकंड स्टेप तो कर लेते हैं, estimation of man power requirement, and उसके बाद वो रिक्रूटमेंट भी करते हैं जहाँ पे वो एडवर्टाइजमेंट देते हैं। अब आपको अदर स्टेप्स बताने, तो staffing में अगर दो स्टेप पता है तो बाकी के छः आप लिख सकते हो। सिलेक्शन होता है, प्लेसमेंट एंड ओरिएंटेशन होता है, training and development, performance appraisal, promotion and career planning, and उसके बाद आपका कंपेंसेशन। तो वो अब आपको मेंशन करने हैं इसमें। सो गाइस ये केस स्टडी थी staffing की, जो कि एक आसान चैप्टर है। अगर आप उसे एक से दो बार बस उसके पॉइंट्स को पढ़ लो। अगर पसंद आई है तो लाइक करें बिना नहीं जाना। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नई Case Studies के साथ। Bye bye.